हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Dhiman Rajesh Dhiman YouTube channel and Facebook page. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे sets, types of sets, representation of sets और उसके बाद डिस्कस करेंगे ऑपरेशन ऑन sets, जिसमें union of sets, intersection of sets, difference of sets and Venn diagrams. तो आइए चलते हैं स्क्रीन पर और शुरू करते हैं आज की वीडियो।
तो आइए हम शुरुआत करते हैं sets के साथ। What is the definition of set? और सेट की डेफिनेशन होगी it is a well defined collection of distinct object. अब देखिए एग्जाम्पल क्या है sets का और उसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए हम कैपिटल लेटर्स के साथ, जैसे ए, ये सेट की नोटेशन हो गई, कैपिटल बी, सी, इसी तरह से कैपिटल एन हो गया, या कोई और लेटर जो है कैपिटल में लिखा जाए तो उसको हम सेट की नोटेशन देते हैं। एग्जाम्पल कौन सा होगा सेट का? यहाँ पर लिखा है a set is the well defined collection, मतलब एक कलेक्शन करेंगे और उसको लिखेंगे कैसे, ऐसे ब्रैकेट के बीच में ऐसे नोटेशन देंगे, ऐसे कैपिटल लेटर में कोई एक, फिर ऐसे ब्रैकेट में, और उसके बीच में कुछ एलिमेंट लिखेंगे जिनको हम ऑब्जेक्ट बोलेंगे और वो डिस्टिंक्ट होने चाहिए। तो जैसे हमारे पास ए बी सी डी ई, ये एक सेट बन गया। क्यों? क्योंकि it is a collection of different and well defined object. अब वेल डिफाइंड का क्या मतलब है? वेल डिफाइंड का मतलब है ऐसे सेट जिसको हम सभी एक्सेप्ट कर लें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ एलिमेंट जो हैं जिसको कुछ लोग एक्सेप्ट करें और कुछ रिजेक्ट कर दें। जैसे यहाँ पर ये सभी जो एलिमेंट है वो एक सेट को बिलोंग करते हैं। हम सब इसको स्मॉल ए बोलेंगे, इसको स्मॉल बी, इसको small C, small D, small A. अगर सभी ऐसा बोलेंगे तो ये एक सेट की डेफिनेशन हो जाएगी, क्योंकि इसमें हर एक एलिमेंट, ये एलिमेंट अलग अलग जो लिखे गए हैं ये एलिमेंट या ऑब्जेक्ट हैं और ये डिस्टिंक्ट हैं, इसलिए ये एक सेट हो गया। अगर हम ऐसे कैपिटल एन एक सेट लें और उसमें कुछ नंबर लिख दें, जैसे one two three four five and so on up to hundred, तो ये भी एक सेट हुआ, क्योंकि इसमें सारे के सारे नंबर जो हैं वो डिस्टिंक्ट हैं और हम सभी ये बोलेंगे कि ये वन है, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव एंड ये हंड्रेड है। डिस्टिंक्ट भी है एंड वेल डिफाइंड भी है, तो it is the set.
अब बीच में जो हम कोमा लगाते हैं इसका मतलब है एक एलिमेंट को डिस्टिंग्विश करने के लिए है दूसरे एलिमेंट के साथ, कि एक एलिमेंट के बाद दूसरा है, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, चौथे के बाद पांचवा है। अब देखिए अभी तक हमने सेट पढ़ लिए, लेकिन जो सेट डिफाइन नहीं करेंगे या वेल डिफाइंड नहीं होंगे वो क्या है। जैसे हमने लिखा यहाँ पर कलेक्शन ऑफ इंटरेस्टिंग नॉवेल्स, इसमें ये सेट को रिप्रेजेंट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि इसमें एक वर्ड ऐसा आ गया इंटरेस्टिंग। अब इंटरेस्टिंग जो है वो सब के लिए एक्सेप्टेड नहीं है। कुछ नॉवेल ऐसे होंगे जो मेरे लिए इंटरेस्टिंग होंगे लेकिन किसी दूसरे के लिए इंटरेस्टिंग नहीं होंगे, इसलिए इसमें सभी के लिए एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है। इसी तरह से यहाँ पर देखेंगे कलेक्शन ऑफ पॉपुलर क्रिकेटर, तो जब पॉपुलर वर्ड आ गया तो ये भी एक सेट को रिप्रेजेंट नहीं करेगा, क्योंकि अगर मैं बोलूँगा ये क्रिकेटर बहुत पॉपुलर है लेकिन कोई और बोलेगा ये पॉपुलर नहीं है, ये बेकार खेलता है। जैसे तीसरा एग्जांपल आ गया कलेक्शन ऑफ डेंजरस एनिमल्स, ये भी एक सेट को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, क्योंकि कुछ लोग कुछ एनिमल्स के साथ खेल लेते हैं लेकिन कुछ लोग उसी एनिमल को देख के डर जाते हैं। अब ये सेट कब होंगे? जब मैं यहाँ पर इस वर्ड को हटा दूंगा, जैसे इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग को हटा दिया, पॉपुलर को हटा दिया या डेंजरस को हटा दिया, अब ये सेट बन गए, क्योंकि कलेक्शन ऑफ नॉवेल्स, तो नॉवेल को सभी बोलेंगे कि ये नॉवेल है, इसलिए ये सेट हो गया। कलेक्शन ऑफ क्रिकेटर, क्रिकेटर की एक सेट लिखा जाए, उसमें क्रिकेटर के नाम लिख दिए तो वो एक सेट हो जाएगा। अब पॉपुलर वर्ड नहीं रहा तो ये एक सेट बन गया। इसी तरह से डेंजरस वर्ड को हटा के हम एक कलेक्शन ऑफ एनिमल्स को सेट लिख सकते हैं। तो जब भी यहाँ पर एडजेक्टिव आ जाए तो हमने उस सेट को रिमूव कर देना है सेट की कंडीशन से, वो सेट नहीं होगा। अब सेट के बाद है एलिमेंट्स ऑफ सेट, जो हमने अभी लिखे वो एलिमेंट है। एलिमेंट का दूसरा नाम है मेंबर या ऑब्जेक्ट। तो all the objects present in any set are called elements. जैसे एक सेट है हमारे पास, उसमें मैं लिख देता हूँ ए ई आई ओ यू, और ये एक कलेक्शन हो गई किसकी, वोवल की। अब ये डिस्टिंक्ट है, ए के बाद ई है, फिर आई है, फिर ओ है, फिर यू है, सभी अलग अलग है, डिस्टिंक्ट हैं, और सभी ऐसा बोलेंगे, सभी लोग ऐसा बोलेंगे ये वॉवल है। तो ये एक सेट आ गया। और ये ए ई आई ओ यू अलग अलग से इसके मेंबर्स या एलिमेंट्स हैं। अब जब हम सेट लिख लेते हैं तो कुछ उसमें कुछ नोटेशन आती है। जैसे मैंने एक सेट लिखा n is equal to two four six eight. अब मैं ऐसा लिखूंगा टू, फिर ये एक सिंबल लगाऊंगा और ये कैपिटल एन मतलब इस सेट को, तो इसका मतलब होगा टू बिलोंग्स टू N, मतलब है ये जो दो एलिमेंट है वो इस एन सेट में कहीं ना कहीं है, तो ये यहाँ पर है। देखिए अगर मैं ऐसे लिखता हूँ फोर बिलोंग्स टू एन, इसका मतलब है ये भी यहाँ पर है। लेकिन अगर मैं ऐसे लिखता हूँ ten belongs to N, ten यहाँ पर नहीं है, तो इसको हमें ऐसा लिखना है, इसका मतलब है डू नॉट बिलोंग्स टू, कि ये इसके पास नहीं है। अभी देखिए कुछ नोटेशन है, जैसे कैपिटल एन को हम देखते हैं तो वो है notation set of natural number की, डब्ल्यू है set of whole number, Z और आई सेट ऑफ इंटीजर। इसी तरह से कैपिटल आर को हम डिनोट करते हैं रियल नंबर के लिए। हमें पता है नेचुरल नंबर कौन से होते हैं, one two three and so on, और होल नंबर कौन से होते हैं, zero one two three and so on. इसी तरह से integer minus so on, minus four minus three minus two minus one zero and all the. और रियल नंबर में सारे के सारे नंबर्स जो रैशनल हो या इररैशनल। तो रैशनल के लिए हमारी नोटेशन होती है कैपिटल एस एंड इररैशनल के लिए क्यू, कैपिटल क्यू। अब इसके बाद है Representation of set. सेट को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसके लिए हमारे पास दो मेथड है। पहला है रोस्टर फॉर्म या जिसको टेबुलर फॉर्म भी बोलेंगे, दूसरा है सेट बिल्डर फॉर्म। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे रोस्टर फॉर्म या टेबुलर फॉर्म। तो इस टाइप के जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें हम क्या करते हैं कि हमारे पास एक कर्ल ब्रैकेट होती है और उसमें हम सभी के सभी एलिमेंट्स को कोमा से सेपरेट करके लिखते हैं, जैसे one two three four five six seven. तो ये एक नेचुरल नंबर का सेट हो गया, या हम इसको कैपिटल ए से भी डिनोट कर सकते हैं। सभी के सभी एलिमेंट लिखेंगे और एक कोमा से सेपरेट कर देंगे, तो इसको बोलेंगे हम रोस्टर या टेबुलर फॉर्म। इसी तरह से एक और सेट लिखते हैं हम ऐसे two four six eight ten, फिर एक और सेट लिखेंगे one three five seven nine. अब ये सारे के सारे एलिमेंट अलग अलग करके लिखे गए हैं, तो ये एक रोस्टर फॉर्म में लिखे गए हैं। लेकिन अगर इसको हम किसी फॉर्मूले से लिखें तब वो कौन सी फॉर्म आ गई, सेट बिल्डर फॉर्म। जैसे ये कौन से सेट हैं, ये सारे के सारे लिखे हैं हमने नेचुरल नंबर लेस देन एट या लेस देन इक्वल टू सेवन। जैसे मैं पहले सेट ए को लिखता हूँ ऐसे A is equal to x such that x belongs to natural number, ये देखिए हमने सिंबल में लिखा है इसको, and x is less than equal to seven. इसका क्या मतलब हुआ कि x जो है वो नेचुरल नंबर से होना चाहिए और सात या सात से कम होना चाहिए, तो ये सारे के सारे एलिमेंट्स उसमें आ जाएंगे। अब ये जो फॉर्म आ गई हमारी वो हो गई सेट बिल्डर फॉर्म, जो दूसरी फॉर्म अभी डिस्कस करेंगे हम। इसी तरह से सेट बी को हम सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, ये देखिए कौन से नंबर हैं, ये हैं सारे के सारे इवन नंबर। तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं two x such that x belongs to natural number and condition लगाएंगे अब हम x must be less than equal to five. इससे क्या होगा, देखिए इससे क्या होगा, जब हम x की वैल्यू यहाँ एक से लेकर पाँच तक पुट करेंगे तो जब एक पुट करेंगे तो दो मिलेगा, दो पुट करेंगे तो चार मिलेगा, तीन पुट करेंगे तो छः, चार पुट करेंगे तो आठ और पाँच पुट करेंगे तो दस। और कंडीशन क्या है, less than equal to five, मतलब पाँच से छोटी होनी चाहिए वैल्यू या पाँच के बराबर। तो इससे हमें सेट बी मिलेगा। तो ये जो हमने सेट लिखा है इसको बोलेंगे हम सेट बिल्डर फॉर्म में। इसी तरह से सेट सी को अगर हम इस तरह से लिखें और फिर x less than equal to five, तो देखिए अब नेचुरल नंबर है तो एक से शुरू होगा, यहाँ पर एक पुट करेंगे तो दो गुणा एक, दो माइनस एक, एक मिलेगा पहला टर्म, पहला एलिमेंट। फिर दो पुट करेंगे तो ये मिलेगा, तीन पुट करेंगे तो ये मिलेगा, चार तो ये, और सबसे बड़ा नंबर है पाँच, पाँच पुट करेंगे तो नौ मिलेगा। अब जब इस सी सेट को यहाँ लिखा तो ये रोस्टर फॉर्म बन गई, और जब ऐसे लिखा तो ये सेट बिल्डर फॉर्म बन गई। अगर किसी फॉर्मूले से लिखते हैं तो सेट बिल्डर फॉर्म, अलग अलग करके हर एलिमेंट को लिखते हैं तो वो टेबुलर या रोस्टर फॉर्म हो गई। तो टाइप्स ऑफ सेट में सबसे पहला है हमारा एम्प्टी सेट। तो एम्प्टी सेट किसको बोलेंगे? A set which has no element is called empty set. जिसमें एक भी एलिमेंट ना हो उसको बोलेंगे हम एम्प्टी सेट। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, set A is equal to x such that x is greater than one and less than two and x belongs to capital N। अब देखिए एक से बड़ा और दो से छोटा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होता है, इसलिए इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा, तो ये एक एम्प्टी सेट होगा। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे x square plus one is equal to zero, और इसके जो रूट्स हैं वो क्या आएंगे, roots must be real number. तो इसमें क्या होगा, इसके रूट्स तो रियल होंगे ही नहीं। जैसे जब हम इसको सोल्व करेंगे तो इसका x square equal to minus one और x की वैल्यू आ गई प्लस माइनस आयोटा। तो देखिए, और आयोटा जो है वो रियल नंबर नहीं होता है, वो कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। तो रियल नंबर नहीं है और हमें रियल रूट चाहिए इसके, x must belong to real number. तो यहाँ पर x square plus one equal to zero में कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे, इसलिए ये सेट जो है उसमें भी कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा। अगला है हमारा सिंगलटन सेट। तो सिंगलटन सेट क्या है? A set containing only one element, only one element is called singleton set. जैसे हमारे पास एक एग्जांपल है, set A is equal to X such that x plus six equal to zero. जब हम इसको, इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो हमारे पास एक ही आंसर आएगा, माइनस सिक्स। अगर हम ऐसा लिखेंगे x must be integer तो आएगा, अगर हम ऐसा लिखेंगे x must be natural number तो एक भी नहीं आएगा, तब ये एम्प्टी सेट का एग्जाम्पल हो जाएगा। लेकिन जब हम इंटीजर की कंडीशन लगा दें तभी ये इसको सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि माइनस सिक्स जो है वो इंटीजर है। सिर्फ माइनस सिक्स एक ही ऐसी वैल्यू होगी जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी, वो सिंगलटन सेट में आएगा। एक एग्जांपल हम ये लिखते हैं, x such that x is even prime number, मतलब यहाँ पर x में सारे के सारे एलिमेंट वो आएंगे जो प्राइम नंबर है। तो प्राइम नंबर में एक ही ऐसा नंबर होता है जिसकी वैल्यू टू होती है, वो ही इवन प्राइम नंबर होता है, बाकी सारे के सारे ओड हैं। इसका मतलब इस सेट में सिर्फ एक ही वैल्यू मिलेगी, इसलिए इसको हम सिंगलटन सेट बोलेंगे। आगे है हमारा फाइनाइट सेट। तो set A is called finite if it have countable number of elements. अगर इसके एलिमेंट्स की हम गिनती कर सकें या काउंटिंग कर सकें तो उसको हम फाइनाइट सेट बोलेंगे। जैसे set A is equal to one two three and so on up to one thousand. इसका मतलब इसमें वन थाउजेंड एलिमेंट है, हमने काउंट कर लिए। सेट बी लिखा हमने, इसमें लिखेंगे हम five seven nine eleven up to one hundred one. इसके भी काउंट हो सकते हैं कितने एलिमेंट हैं, तो ये भी फाइनाइट सेट हुआ। उसके बाद आएगा इनफाइनाइट सेट। अब आगे है इनफाइनाइट सेट। तो इनफाइनाइट सेट का मतलब है कि अगर उसके एलिमेंट्स को हम काउंट ना कर पाएँ, जैसे सेट ए है one two three so on up to infinity तक है, तो इसको हम काउंट नहीं कर पाएंगे। इसी तरह से सेट बी है five nine five seven nine eleven up to so on, तो इसके एलिमेंट्स को भी हम काउंट नहीं कर पाएंगे, तो ये इनफाइनाइट सेट का एक एग्जाम्पल हुआ। आगे है इक्वल सेट्स। तो दो सेट जब हमारे पास ए एंड बी होंगे और उनको हम इक्वल कब बोलेंगे, जब उनके पास सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे and same elements, same elements. Suppose करें हमारे पास एक सेट ए है, उसमें एलिमेंट हैं वन टू थ्री फोर, और सेट बी है उसके पास एलिमेंट है टू वन फोर थ्री। तो देखिए यहाँ पर टू, ये वन, ये थ्री, ये फोर, सेम एलिमेंट है। तो A can be written as A, this can be written as A equal to B, और ए है दोनों इक्वल सेट्स। तो इक्वल सेट्स का मतलब हुआ they have same elements. Two sets have same element then two sets are called equal sets. आगे है हमारा equivalent sets. So two sets A and B are equivalent.
If number of elements in A and B are equal to each other. यहाँ पर इक्वल सेट और इक्विवेलेंट सेट में क्या फ़र्क है? इक्वल सेट में सेम एलिमेंट होने चाहिए दोनों सेट के पास, और इक्वल और इक्विवेलेंट सेट में सेम एलिमेंट्स नहीं, सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स। जैसे हमारा सेट ए है, उसमें लिखा हमने वन टू थ्री फोर, और सेट बी में लिखा ए ई आई ओ, तो ये दोनों इक्विवेलेंट सेट हुए क्योंकि ए सेट के पास एलिमेंट कितने हुए? चार, बी सेट के पास भी चार हुए, इसलिए इसको बोलेंगे इक्विवेलेंट सेट। एन का मतलब है हम यहाँ पर नोटेशन देंगे नंबर ऑफ एलिमेंट्स के लिए। आगे है डिसजॉइंट sets. तो डिसजॉइंट sets क्या होता है? Two sets are said to be disjoints if they have no common element between them. उन दोनों के पास एक भी एलिमेंट कॉमन नहीं होना चाहिए, तो उसको बोलेंगे हम डिसजॉइंट sets. और फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आपको एक बात कहना चाहता हूं कि आप, आपका कोई साथी या आपका कोई रिश्तेदार किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए हमारा चैनल है EXAM CRACKER, जिसमें आपको जीके, रीजनिंग और मैथ्स के क्वेश्चन मिलेंगे बहुत ही इजी और सिंपल एक्सप्लेनेशन के साथ। आप इस चैनल को ज़रूर विजिट करें। अब आगे बढ़ते हैं।
आगे है operation on sets. तो सबसे पहले है union of sets. जैसे हमारे पास दो सेट आ गए, इसमें एलिमेंट आ गए एक दो तीन चार, और सेट बी है उसमें एलिमेंट आ गए दो तीन चार पाँच। अब इन दोनों की यूनियन क्या होगी? और सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि यूनियन का सिंबल क्या होता है। ये इस तरह से लिखते हैं, ये है यूनियन का सिंबल। तो ए ऐसे यूनियन बी ऐसे पढ़ेंगे इसको, और इसमें एलिमेंट कौन से आएंगे? या तो ए के पास होने चाहिए या बी के पास। तो हम सबसे पहले ए के एलिमेंट सारे के सारे लिख लेंगे। अब जो एलिमेंट बी के पास है वो लिखेंगे, लेकिन रेपिटेशन अलाउड नहीं होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर दो लिखा जा चुका है, तीन लिखा जा चुका है, चार लिखा जा चुका है, तो ये इसको निगलेक्ट कर देंगे, एक ही बार लिखना है और बाकी बचेगा पाँच। तो ये यूनियन ए यूनियन बी आ गया। ए यूनियन बी का मतलब क्या है? X must belong to A और मस्ट बिलोंग टू बी, या तो ए में होना चाहिए या बी में होना चाहिए। एक और एग्जांपल देखते हैं, set A A set B है, तो इन दोनों की यूनियन क्या होगी? हम सबसे पहले ए के एलिमेंट्स को लिख लेंगे, A B C D E F. अब जो रिपीट होंगे वो उनको हटा देंगे, तो ए लिखा जा चुका है, ए को हटा देंगे, ई लिखा जा चुका है वो हटा देंगे, बाकी आई ओ यू लिख देंगे हम, आई ओ यू, और ये बन जाएगा हमारा ए यूनियन बी, क्योंकि ए यूनियन बी का मतलब है the elements of A union B must belong to either set A और टू द सेट बी। तो यहाँ पर सेट ए को बिलोंग कर रहे हैं जो एलिमेंट है, या बी को बिलोंग कर रहे हैं। यूनियन ऑफ टू sets में हम ऐसे भी देख सकते हैं, सेट ए ये है, सेट बी ये है, तो जो भी शेडिंग पोर्शन होगा वो हमारा यूनियन आएगा अगर ये दोनों डिसजॉइंट सेट नहीं है। जैसे सेट ए ये है, सेट बी ये है और सेट ए ये है, तो ए यूनियन बी आएगा जो भी शेडिंग पोर्शन है। लेकिन अगर सेट ए और बी डिसजॉइंट हो, जैसे ये ए है ये बी है, सेट ए सेट बी, तो ए यूनियन बी क्या आएगा, ए यूनियन बी आएगा ऐसे इंटरसेक्शन करके ऐसे, ये ए यूनियन बी रहेगा इस केस में। उसके बाद है हमारा इंटरसेक्शन ऑफ टू sets और इसकी नोटेशन है ये। तो इंटरसेक्शन ऑफ टू sets का मतलब क्या है, the elements of intersection must belong to both the sets. जैसे अगर हमारे पास सेट ए है और इसके एलिमेंट है वन टू थ्री फोर फाइव, इसी तरह से सेट बी है उसके एलिमेंट हैं टू थ्री फोर फाइव, तो ए इंटरसेक्शन क्या होगा, जो दोनों जगह कॉमन है। जैसे यहाँ पर टू कॉमन है, हमने वो एलिमेंट लिखने जो कॉमन है दोनों sets में, फिर थ्री थ्री लिखा, फिर फोर फोर लिखा, फिर फाइव फाइव लिखा, तो ये बन गया ए इंटरसेक्शन बी। तो इंटरसेक्शन का मतलब हुआ X must belong to A and B and X must belong to B. यहाँ पर एंड है और यूनियन में यहाँ पर एंड की जगह और था। इसी तरह से अगर हमारे पास सेट ए है उसमें एलिमेंट है A B C D E F और बी है ए ई आई ओ यू, तो ए इंटरसेक्शन बी क्या होगी, जो कॉमन एलिमेंट है, जैसे ए कॉमन है हमने ए लिख लिया, उसके बाद ई कॉमन आया, देखिए यहाँ पर ई लिखा, और कोई भी कॉमन नहीं है, तो यही दो एलिमेंट जो होंगे वो इंटरसेक्शन में आएंगे। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम। सेट ए के पास है one three five seven nine two four six eight, set B के पास है, तो ए इंटरसेक्शन बी क्या आएगा, जो दोनों में कॉमन है। देखिए यहाँ पर दोनों में कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है, तो इसको बोलेंगे हम नल सेट, जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं होता है, एम्प्टी या नल सेट। अगर हमने इसका यूनियन निकालना हो तो यूनियन क्या आएगा, हम सभी के सभी एलिमेंट्स को लिख लेंगे ए और बी, तो वो आएंगे one two three four five six seven eight nine.
एट नाइन, सारे के सारे एलिमेंट्स आ जाएंगे। तो ये इसका यूनियन हो जाएगा। अगर हमारे पास सेट ए ये है और सेट बी ऐसे है, जब दोनों डिसजॉइंट नहीं है तो इंटरसेक्शन क्या आएगा? इंटरसेक्शन होगा जो इनका कॉमन पोर्शन है, ये देखिए, तो ये सेट ए ये है, ये सेट बी है, और ये वाला पोर्शन जो है शेडेड पोर्शन ये है ए इंटरसेक्शन बी। लेकिन जब दोनों डिसजॉइंट सेट हैं, सेट ए ये है, सेट बी ये है, उस केस में हमारे पास A union A intersection B एक नल सेट होगा, कोई भी शेडेड पोर्शन नहीं आएगा, तो उसमें एक भी एलिमेंट नहीं होगा। आगे है हमारा डिफरेंस ऑफ टू sets. तो ये क्या है? It is a set of all those elements of first set which do not belong to set B या सेट सेकंड। जैसे अगर हमारे पास दो सेट हैं ए और बी और हमें निकालना है ए माइनस बी या बी माइनस ए, तो ये भी डिफरेंस आएगा ए माइनस बी और बी माइनस ए। तो ए माइनस बी का मतलब क्या होगा, हम ए के एलिमेंट्स को ही लिखेंगे लेकिन वो एलिमेंट्स बी के पास नहीं होने चाहिए। तो इसका मतलब है इसमें x belong to A but x do not belong to set B, B के पास कॉमन नहीं होने चाहिए, तो ए माइनस बी आ गया। अगर बी माइनस ए लिखे तो वो एलिमेंट सारे के सारे बी के होने चाहिए बट कोई भी एलिमेंट सेट ए को बिलोंग नहीं करना चाहिए, तो ये आ गया सेट बी माइनस ए। अब एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं इनको। ए बी दो सेट दिए हुए हैं तो हमें सबसे पहले ए माइनस बी निकालना है। अब ए माइनस बी में हमने वो सेट लिखने हैं ए के जो बी के पास नहीं है, लेकिन यहाँ पर बी के पास कौन सा है, देखिए फोर है, फाइव है, तो हम यहाँ पर फोर और फाइव को हटा देंगे, सिर्फ हमारे पास बचेगा वन टू एंड थ्री, क्योंकि फोर और फाइव तो इसके पास है सेट बी के पास, इसलिए इनको हटा देंगे, हमारे पास बचेगा, ये देखिए फोर फाइव हटा दिए, सेट ए में से हटाने हैं तो वन टू थ्री। अगर हमने b माइनस ए लिखना हो तो b माइनस ए में हम वो एलिमेंट लिखेंगे सेट बी के जो ए के पास नहीं है। तो देखिए यहाँ पर ए के पास कौन से हैं, फोर और फाइव हैं, तो हमने फोर और फाइव हटा दिए, हमारे पास बचे सिक्स सेवन। तो ये ए माइनस बी आया, ये बी माइनस ए आया। इसी तरह से अगर हमने डिफरेंस देखना हो दो sets का और Venn diagram से रिप्रेजेंट करना हो तो ऐसे करेंगे, ये सेट ए है, ये सेट बी है, तो ए माइनस बी अगर हम लिखें तो ऐसे आएगा ए माइनस बी। अब ए माइनस बी का मतलब है सारे के सारे एलिमेंट ए के होने चाहिए लेकिन बी का उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होना चाहिए, तो इसका मतलब ये हमारा जो शेडेड पोर्शन है ऐसे आएगा।
ये है ए माइनस बी। अगर ए माइनस बी ये है तो बी माइनस ए क्या होगा? बी माइनस ए के लिए हमारे सारे के सारे एलिमेंट सेट बी के होंगे, लेकिन ए का कोई भी एलिमेंट उसके साथ कंबाइन नहीं करेगा। तो यहाँ पर ये सेट बी आएगा, सिर्फ बी। बी माइनस ए को हम ऐसा भी बोल सकते हैं सिर्फ बी, और ए माइनस बी को ऐसा बोल सकते हैं सिर्फ ए या ओनली ए। तो ये जो एलिमेंट्स होंगे यहाँ पर वो आएंगे सिर्फ बी के या बी माइनस ए के। Union, intersection and difference of sets को समझने के लिए हमारे पास एक सबसे आसान तरीका है Venn diagram का। जैसे अगर हमारे पास कोई सेट ए है, ये देखिए सेट ए, और दूसरा सेट है बी, ऐसे सेट ए फिर है सेट बी। अब यूनियन क्या है? यूनियन का मतलब है या तो एलिमेंट ए के पास होना चाहिए जैसे ये है, या बी के पास होना चाहिए। तो ये देखिए जो शेडिंग पोर्शन है यही हमारा यूनियन है, ए यूनियन बी। तो ए यूनियन बी कहाँ है? शेडिंग पोर्शन है। देखिए यहाँ पर या तो ये ए के पास आ गए या फिर ये बी के पास आ गए, तो इसको बोलेंगे हम union of sets. अब इसी एग्जाम्पल को हम ए और बी को यूनियन में कैसे देखते हैं। सेट ए में हमारे पास एलिमेंट है one two three four five six और बी में है फोर फाइव सेवन एट। तो यूनियन में कैसे आएगा? देखिए सेट ए के एलिमेंट लिखेंगे, सेट बी के एलिमेंट लिखेंगे, सेट ए के यहाँ लिखेंगे, सेट बी के लिखेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें कॉमन एलिमेंट देखने हैं, कॉमन कहाँ आएंगे? वो आएंगे इस पोर्शन में। तो कॉमन कौन कौन से हैं? सिर्फ एक ही एल, दो एलिमेंट है फोर और फाइव, तो फोर एंड फाइव यहाँ आएगा। अब बाकी क्या बचे यहाँ पर? एक में एक दो तीन और छः, एक दो तीन छः। अब देखिए सेट ए के एलिमेंट कौन से आए? One two three four five six. आगे सेट ए में सेट बी के एलिमेंट फोर फाइव तो पहले ही आ चुके हैं, तो यहाँ पर बचेंगे सेवन एट, और ये इसका यूनियन हो गया सेट ए एंड बी। ये सारे के सारे element set A union B के हैं। अगर हमने इंटरसेक्शन देखना है और हमारे पास ये एलिमेंट हैं तो देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो एलिमेंट हमारे पास कॉमन है वो देखेंगे कौन कौन से हैं कॉमन। Four and five, four and five वो लिखेंगे फोर एंड फाइव, और यही एलिमेंट जो है वो हमारे पास आएगा ए इंटरसेक्शन बी। तो ये जो पोर्शन है शेडेड ये रहेगा हमारा ए इंटरसेक्शन बी। इंटरसेक्शन का मतलब है कॉमन पोर्शन।
इसके बाद है अगर हमने Venn diagram से Difference of sets निकालना हो तो सबसे पहले देखेंगे A minus B. A minus B में हम ए के एलिमेंट देखेंगे जो बी के पास नहीं होने चाहिए। तो देखिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स में फोर और फाइव है, तो फोर और फाइव को हम हटा देंगे, बाकी जो एलिमेंट बचेंगे ए के फोर और फाइव हट गए तो ये आएगा वन टू थ्री एंड सिक्स। तो ये पोर्शन जो है वो आएगा हमारा ए इंटरसेक्शन बी। इसी तरह से अगर हमें बी माइनस ए निकालना हो तो बी माइनस ए क्या आएगा, देखिए बी माइनस ए में हमारे पास एलिमेंट होंगे फोर फाइव सेवन एट, लेकिन फोर और फाइव कॉमन है इसलिए ये हटा देंगे तो हमारे पास बचेगा सेवन एट। तो ये वाला पोर्शन जो है सेवन एट यहाँ आएगा, इसको बोलेंगे हम बी माइनस ए।
तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया what is set, types of sets, representation of sets, operation of sets में हमने union, intersection and difference of two sets किया एंड Venn diagram भी। आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, आप इसको लाइक भी करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। और अगर आपने ये वीडियो फेसबुक पेज पे देखी है तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।